People are not naturally either friends or enemies. Friendship and enmity arise from circumstances. At the bottom of enmity between stranger lies indifference. बहुत साल पहले अंग और विदेह राज्यों के बीच में युद्ध हुआ था। उस युद्ध के अंत में विदेह राज्य हार गई और अंग राजा ने विदेह राज्य पर आक्रमण करके उनके एक विश्वसनीय मंत्री मणिमंता को पट्टाभिषेक करके विदेह राज्य का राजा बनाया। युद्ध में हारने के बाद विदेह राजा का पूर्व राजा उनके परिवार के साथ वनवास निकल गया। विदेह राजा का पूर्व मंत्री का मृत्यु युद्ध में ही होने के बाद उनके पुत्र प्रदीप विदेह राज्य के सरहद के पहाड़ों में भाग गया। वहाँ प्रदीप उनके जैसा जो युद्ध के बाद भाग के आए, उनके साथ मिलके सैनिकों का समूह बनाया। प्रदीप इस समूह का नायक बना और इन सब सैनिकों ने विदेह राज्य को अंग राज्य के पालन से विमुक्त दिलाने का प्रतिज्ञा की। पर विदेह राज्य का वर्तमान राजा मणिमंता से लड़ने के लिए उनके समान शक्ति नहीं थी। अगर मणिमंता के साथ युद्ध किया तो जीतने की आशा भी नहीं थी। इस डर से प्रदीप युद्ध में सब उचित है कहकर निष्पक्ष नहीं लड़ सकते हैं तो बेईमानी से लड़ने का निर्णय लिया। तब से अंग और विदेह राज्य के बीच आने जाने वाले अंग राज्य के ही लोगों को मारने लगे। एक रात प्रदीप के सैनिकों ने विदेह राज जाके वहां के मणिमंत से संबंधित जनों को मार डाले। एक ही रात में मणिमंत के दो पुत्रों को भी मार डाला प्रदीप ने। मणिमंत प्रदीप और उनके समूह को नजरअंदाज किया क्योंकि उनको लगा कि एक न एक दिन प्रदीप बेईमानी से लड़ना गलत समझ जाएगा। पर जब मणिमंत के पुत्र मारे गए तब मणिमंत उनके एक सैन्याध्यक्ष को बुला के प्रदीप के समूह नाश हो गया तो भी प्रदीप को जिंदा लाने का आज्ञा दिया। अचानक एक रात मणिमंत के सैन्याध्यक्ष प्रदीप के समूह पर हमला कर दिया। प्रदीप के समूह में सिर्फ पंद्रह जन ही होने से सभी को मार डाला और मणिमंत के आज्ञानुसार प्रदीप को जिंदा ले जाने के लिए सैन्याध्यक्ष प्रदीप को पीछे से सर पर लकड़ी से मारा, जिससे प्रदीप बेहोश हो गया।
उस स्थिति में ही प्रदीप को मणिमंत के पास ले जाया गया। प्रदीप के मृत्यु नहीं हुआ तो भी उनकी स्थिति बहुत नाजुक थी। राजवैद्य ने प्रदीप जिंदा रहने के लिए बहुत कम आशा दिया। मणिमंत ने राजवैद्य को कुछ भी करके प्रदीप को मौत के मुंह से निकालने का आदेश दिया। राजवैद्य दिन रात प्रदीप का सेवा करने से एक हफ्ते के बाद प्रदीप होश में आया, पर तीन हफ्ते बीतने तक वो कुछ बोल नहीं पाया। एक महीना ना ही मणिमंत या ना ही राजवैद्य ने एक क्षण के लिए भी प्रदीप को अकेला नहीं छोड़ा। प्रदीप ठीक होना देखते हुए मणिमंत खुश हुए थे। पहली बार आंखें खोलने के बाद प्रदीप मणिमंत को देख के आश्चर्य हो गया और वो समझ नहीं पाया कि मणिमंत उनको क्यों बचाया। मणिमंत प्रदीप पूरा स्वस्थ होने तक उनको एक क्षण भी नहीं छोड़ने का वादा किया। मणिमंत माँ जैसा प्रदीप को उपचार करके उनका वादा निभाया। धीरे धीरे मणिमंत के मदद से प्रदीप चलने लगा। तीन महीने के बाद प्रदीप पूरा स्वस्थ बन गया। तब एक दिन मणिमंत प्रदीप को एक मैदान ले गया और उसको एक तलवार देके उनके साथ द्वंद्व युद्ध करने के लिए मजबूर किया। मणिमंत के इस काम से प्रदीप हताश हो गया और प्रदीप मणिमंत के साथ युद्ध करने के लिए तैयार नहीं था और मना भी किया। फिर भी मणिमंत प्रदीप के बातों पर ध्यान ना देते हुए हमला किया। प्रदीप को तलवार लेना पड़ा और उन्होंने सिर्फ खुद को बचाने के लिए ही तलवार चलाया। ऐसा लड़ते वक्त कुछ समय बाद प्रदीप का तलवार मणिमंत के दिल में छुप गया। प्रदीप आंखें बंद करके पितृवियोग में पुत्र जैसा रोने लगा। मणिमंत के मरण खबर विदेह राज्य में फैल गया और विदेह राज्य के जन अंग राज्य के लोगों को, सभी मंत्री को विदेह राज्य से भगाया और प्रदीप को राजा बनाया। प्रदीप मणिमंता के संतान को बहुत संपत्ति देके अपना कृतज्ञता दिखाया। प्रदीप पहले बेईमानी से लड़ा तो भी वो खुद की भलाई के लिए नहीं, देश के लिए लड़ा। पर मणिमंत प्रदीप को नश्वर दुश्मन समझ के उनसे बदला लेने के लिए ही बचाया।
मणिमंत प्रदीप के ऊपर जो प्यार दिखाया वो सच नहीं था। मणिमंत खुद को अच्छा योद्धा समझ के बदला लेने के लिए प्रदीप को द्वंद्व युद्ध में बुलाया, पर प्रदीप से जीत नहीं पाया। विदेह राज्य के जन जो प्रदीप के स्वभाव समझे, उनको पट्टाभिषेक करके राजा बनाए। प्रदीप के पालन में विदेह राज्य के जन सुखी जीवन बिताए।